नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आज का टॉपिक है चलते फिरते, उठते बैठते, सोते जागते अगर आपके शरीर में सूजन आती है तो ये बेहतरीन घरेलू उपाय आप करें, आपको अवश्य लाभ देखने को मिलेगा। सूजन शरीर के जिस हिस्से में होती है वो जगह पिलपिली सी हो जाती है और हाथ से दबाने पर एक गड्ढा सा बनने लगता है। सूजन के मुख्य लक्षण में रोगी की त्वचा शुष्क हो जाती है, कमजोरी, प्यास अधिक लगना, बुखार इत्यादि का होना लक्षण होते हैं इसके। सूजन कोई अपने आप में बीमारी नहीं है, किसी दूसरी बीमारी की वजह से भी शरीर में सूजन हो सकती है। दिल की बीमारी में सूजन जांघों और हाथों पर होती है, लीवर की समस्या में सूजन पेट पर होती है, गुर्दे की बीमारी में सूजन चेहरे पर होती है। इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म की समस्या में मुंह, हाथ और पैरों पर सूजन होती है। इसीलिए आज हम आप सभी के लिए सूजन का घरेलू उपचार लेकर के आए हैं। एक गिलास गर्म दूध में एक चम्मच हल्दी का चूर्ण और पीसी हुई मिश्री को घोलकर रोज पीने से सूजन कुछ दिनों में ही खत्म हो जाती है। एक लीटर पानी में एक कप जौ को उबाल लें और फिर इसे ठंडा करके पीते रहने से सूजन घटने लगती है। इस उपाय को भी नियमित रूप से आप करें तो आपको अवश्य लाभ होगा। इसके अलावा 350 ग्राम सरसों के तेल में 120 ग्राम लाल मिर्च के चूर्ण को मिलाकर इसे आंच पर गर्म करें और उबलने के बाद इसे छान लें और सूजन वाली जगह पर इसका लेप लगाएं। ऐसा करने से सूजन ठीक हो जाती है। नमक को गर्म पानी में डालकर सूजन वाली जगह पर कपड़े से सिकाई करने से सूजन ठीक हो जाती है। अनानास का सेवन करने के बाद दूध पीते रहने से सूजन होने के साथ उतर भी जाती है। अनानास का सेवन करने के बाद दूध पीते रहने से सूजन खत्म होने के साथ ही उतर भी जाती है, लेकिन यह उपाय आपको लंबे समय तक करते रहना होगा। अंजीर के रस के साथ जौ को बारीक पीसें और आटे को मिला करके पीते रहने से सूजन आसानी से दूर हो जाती है। खजूर और केला भी सूजन को खत्म करते हैं, इसीलिए खजूर और केला नियमित खाते रहने से थोड़े ही दिनों में सूजन उतर जाती है। गोबर के उपले को जलाकर बने चूर्ण का लेप तेल के साथ मिलाकर सूजन वाली जगह पर लगाने से सूजन ठीक हो जाती है। पानी में गेहूं के दानों को उबाल लें और इस पानी से सूजन वाली जगह को धोने से कुछ ही दिनों में सूजन उतर जाती है। पानी के साथ एक बट्टा चार चम्मच पीसी हुई हल्दी की फांक लेने से सूजन की समस्या कुछ ही दिनों में खत्म हो जाएगी। जीरा और चीनी को बराबर मात्रा में पीसकर दिन में तीन बार एक चम्मच फंकी को लेते रहने से थोड़े ही दिनों में सूजन खत्म हो जाती है। तरबूज के बीजों को छाया में सुखा लें और इन्हें पीस लें और एक कप पानी में तीन चम्मच तरबूज के घिसे बीजों को मिलाकर एक घंटे के लिए भिगो लें और फिर इसे छान कर पीते रहने से सूजन कम होकर उतर जाती है। इसका सेवन दिन में चार बार करना चाहिए, आपको जल्दी ही फायदा देखने को मिलने लगेगा। 400 ग्राम पानी में 200 ग्राम कच्चे आलू को काटकर आंच में उबालें और इससे सूजन पर सेक करें। आलू के टुकड़ों का लेप करने से सूजन जल्दी उतर जाती है। एक गिलास पानी में दो चम्मच गाजर के बीजों को आंच में उबालें और फिर इसे ठंडा करके पिएं। इस उपाय को रोज करने से सूजन बहुत ही तेजी से खत्म हो जाती है। मक्खन में काली मिर्च के चूर्ण को डालकर अच्छे से मिलाकर खाते रहने से थोड़े ही दिनों में बच्चों की सूजन खत्म हो जाती है। सूजन कोई लाइलाज बीमारी नहीं है, ये ध्यान रखें आप। यदि आप इन ayurvedic उपचारों को नियमित करते हैं तो आप सूजन की समस्या से आसानी से बच सकते हो। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।